हेलो फ्रेंड्स, इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज का जो डेट है वो 9 अगस्त है, ठीक है। 9 अगस्त को लेटेस्ट अपडेट आया है आपका, जो bteup के bteup के तरफ से आया है, ठीक है। Board of technical education Uttar Pradesh से आया है, जो कि बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है bteup के स्टूडेंट्स के लिए। नोटिफिकेशन निकल गया है, जो कि ऑफिशियल नोटिस है। तो किस बारे में है, किस लिए नोटिस निकाला गया है, इससे पहले हम लोग जान लेते हैं। जो भी आपका सेमेस्टर एग्जाम होने वाला है, चाहे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आप सेकंड ईयर के हो, चाहे आप थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हो, सभी के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप डेट देख सकते हैं, आपको यहाँ पे नौ है, ठीक है, नौ आठ दो हज़ार इक्कीस, नौ अगस्त को ये ऑफिशियल नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले विषय क्या है, इसके बारे में देखते हैं। विषय आपका है प्राविधिक शिक्षा परिषद की आगामी सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 की ऑनलाइन माध्यम से कराए जाने हेतु आवश्यक दिशा निर्देश, ठीक है। आपका जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन मोड में होगा और उसके लिए कुछ दिशा निर्देश भी जारी किए गए हैं, तो ध्यानपूर्वक सुनिएगा, आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो यहाँ पे देखेंगे, महोदय कृपया उपरोक्त विषयक परिषद की पत्रांक इतना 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 बाईस छः दो हज़ार इक्कीस का संदर्भ ग्रहण करने का कष्ट करें, जिसके द्वारा आप अवगत ही हैं कि कोविड नाइन्टीन महामारी के दृष्टिगत परिषद द्वारा आयोजित आगामी सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 में अध्ययनरत छात्र छात्राओं की परीक्षा दिनांक सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस से ऑनलाइन आयोजित होना प्रस्तावित है, ठीक है। जो फाइनल ईयर का एग्जाम होना है वो सोलह आपके सोलह अगस्त से होना है, ठीक है, सोलह आठ दो हज़ार इक्कीस से होना है, जिसका विस्तृत परीक्षा कार्यक्रम जारी कर चुके है। जो bteup बोर्ड है वो ऑफिशियल नोटिस भी जारी कर दिया गया है। आपका जो स्कीम है, जो टाइम टेबल है, वो भी जारी कर दिया गया है bteup के द्वारा। इसके बाद देखते हैं क्या दिया गया है। उक्त के क्रम में परीक्षा ऑनलाइन माध्यम से संपन्न कराए जाने हेतु प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा बिंदुवार निम्न निर्धारण नियम निर्धारण किए गए हैं, जो निम्नलिखित हैं, ठीक है। तो आप जब एग्जाम देंगे तो उसके लिए कुछ नियम कानून बनाए गए हैं, ठीक है, कुछ रूल रेगुलेशन बनाए गए हैं bteup के तरफ से। तो क्या है इसके बारे में देखते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो रूल रेगुलेशन है, जो नियम जो दिशा निर्देश दिए गए हैं सभी स्टूडेंट्स को, क्या है पहला, यदि किसी छात्र छात्रा के पास इंटरनेट की सुविधा नहीं है तो वह परीक्षा प्रारंभ होने से पूर्व इंटरनेट सुविधा की व्यवस्था सुनिश्चित कर ले। जब आप परीक्षा दे रहे हैं तो किसी अन्य व्यक्ति को आपके परीक्षा कक्ष में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होगी, क्योंकि आपकी परीक्षा प्रोटेक्टर्स ऑनलाइन पर्यवेक्षक पर्यवेक्षक की देखरेख में होगी, ठीक है। दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं, दूसरा आपका दिशा निर्देश दिया गया हो क्या है, कमरे परीक्षा स्थल में प्रकाश इतना उज्जवल होना चाहिए कि स्क्रीन पर आपका चेहरा स्पष्ट दिखाई दे, इससे दिन के उजाले के समान माना जा सके, ठीक है। ओवरहेड लाइटिंग को प्राथमिकता दी जाती है। यदि ओवरहेड लाइटिंग उपलब्ध नहीं है तो प्रकाश का स्रोत आपके पीछे नहीं होना चाहिए। समस्त अध्ययनरत छात्र छात्राएँ अपने घर अथवा साइबर कैफे अथवा अपने संस्थान में उपस्थित होकर के होकर के कैमरे वाला मोबाइल या फिर लैपटॉप या फिर कंप्यूटर इत्यादि के माध्यम से परीक्षा दे सकते हैं, जिसमें कैमरा या एवं माइक्रोफोन होना अनिवार्य है, अन्यथा छात्र ऑनलाइन परीक्षा में प्रतिभाग नहीं कर सकेगा। ठीक है, तीसरा दिशा निर्देश जो दिया गया है इसके बारे में क्या है, आपको साफ कुर्सी मेज़ पर बैठना चाहिए, आपकी डेस्क पर पुस्तक कॉपी इत्यादि नहीं होना चाहिए। रफ कार्य हेतु सादा paper, pen, pencil, scale, eraser रख सकते हैं। आपकी डेस्क की स्थिति को प्रोटेक्टर अवलोकन कर हेतु कह कह सकता है। आप द्वारा प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के नियमानुसार ही नॉन प्रोग्रामेबल कैलकुलेटर प्रयोग किया जा सकता है, जिसको प्रोटेक्टर देख सकता है। ठीक है, तो इस तरह से तीसरा दिशा निर्देश है। इसके बाद जो दिशा निर्देश है उसमें क्या है, चौथा जो दिशा निर्देश दिया गया है सभी स्टूडेंट्स को, उसमें क्या कहा गया है, आपके आसपास की मेज या दीवारों पर कोई लेखन नहीं होना चाहिए। कमरा परीक्षा स्थल यथासंभव शांत होना चाहिए। संगीत या टेलीविज़न जैसी ध्वनियों को की अनुमति नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट आपका पांचवा जो दिशा निर्देश दिया गया है उसमें कहा गया है आपका, आपको फॉर्मल परिधान पहनकर ही बैठना, मतलब फॉर्मल आपको वस्त्र पहनकर ही एग्जाम देना है एवं अनुशासन व्यवहार करना, अनुशासित व्यवहार करना है। ठीक है, नेक्स्ट आपका आपका जो छठवां दिशा निर्देश दिया गया उसमें क्या कहा गया है, समस्त परीक्षाएँ बहुविकल्पी एमसीक्यू टाइप के आधार पर ऑनलाइन मोड में संपन्न कराई जाएगी। ठीक है, सातवां जो दिशा निर्देश दिए गए हैं उसमें क्या कहा गया है, अंतिम वर्ष के छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के सभी प्रश्न पत्रों में पचास बहुविकल्पी प्रश्न और नब्बे मिनट का समय मिलेगा इनको। और इसके अतिरिक्त जो शेष स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो इसे फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट्स हैं उनको पच्चीस क्वेश्चन मिलेगा करने के लिए और उनका जो समय होगा वो एक घंटे का होगा। ठीक है, इसके बाद आठवां जो है आपका दिशा निर्देश जो दिया गया उसमें क्या कहा गया है, प्रश्न पत्रों में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, किसी भी प्रकार की निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और नौवां जो दिशा निर्देश दिया गया है, प्रत्येक प्रश्न का सिर्फ एक ही उत्तर सही होगा। ठीक है, चार ऑप्शन आपको दिए जाएंगे जिसमें से केवल एक ही ऑप्शन आपका सही होगा। दसवां जो दिशा निर्देश दिया गया है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑनलाइन परीक्षा हेतु आपको उचित स्पीड वाला इंटरनेट का प्रयोग करना होगा तथा समस्त परीक्षार्थियों को इंटरनेट की एक वैकल्पिक व्यवस्था अपने स्तर से करनी होगी। किसी असुविधा से बचने के लिए आवश्यक है कि वे उचित इंटरनेट की व्यवस्था तैयार रखें। यदि किसी छात्र का इंटरनेट किसी कारणवश पंद्रह मिनट या उससे ज़्यादा देर तक बाधित रहता है तो इंटरनेट सही होने पर उसे पुनः परीक्षा में शामिल होने तो दिया जाएगा, परंतु ध्यान रहे कि यदि ऐसी स्थिति में उसके द्वारा अभी तक अंतरित प्रश्नों और उसके विकल्पों का क्रम परिवर्तित हो सकता है। इन अंतरित प्रश्नों में से वे प्रश्न भी हो सकते हैं जिनको छात्र ने देखकर विवेचना हेतु छोड़ रखा है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देखेंगे, इसके बाद क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा की सुविधा, ठीक है, परीक्षा की सूचिता बनाए रखने हेतु यह निर्णय लिया गया है कि सभी छात्रों से अनुरोध है कि वे इंटरनेट की समुचित व्यवस्था सुनिश्चित करें और किसी वैकल्पिक व्यवस्था को भी तैयार रखें। कहा इसमें कहा गया है, दस दसवें पॉइंट में कहा गया है कि आपको इंटरनेट की सुविधा बहुत अच्छे तरीके से होनी चाहिए। आपके पास एक मोबाइल मान लेते हैं, एक एक सिम में आपका नेट पैक है तो दूसरे सिम में भी आपको नेट पैक रखना होगा, ताकि एक सिम में अगर नेटवर्क नहीं सही चल रहा है तो दूसरे सिम से आप अपने एग्ज़ाम को दे सकें, ठीक है। इस तरह से कुछ नोटिस दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद क्या कहा गया है, अतः सभी छात्रों को उन्हें ससमय रिजल्ट पाकर आगे बढ़ने हेतु इन परीक्षा परीक्षियों परीक्षाओं में इंटरनेट और पावर बैंक को सुदृढ़ रखने की सलाह दी जाती है। छात्र छात्रा को नियम नियम नियत समय पर अपना पेपर सबमिट करना होगा। नेक्स्ट अपना जो अगला दिशा निर्देश दिए गए हैं वो क्या दिए गए हैं, ऑनलाइन परीक्षा प्रारंभ होने के 30 मिनट पूर्व लॉगिन करना होगा, ठीक है। जैसे ही आपका एग्जाम शुरू होगा उससे 30 मिनट पहले ही आपको लॉगिन करना होगा। नेक्स्ट जो बारहवां दिशा निर्देश दिए गए हैं सभी स्टूडेंट्स को, इसमें क्या है, अंतिम वर्ष के छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के दौरान एक घंटा पैंतालीस मिनट के पश्चात प्रश्न पत्र स्वतः सबमिट का प्रावधान रहेगा। इसके अतिरिक्त अंतिम वर्ष को छोड़कर शेष छात्रों हेतु ऑनलाइन परीक्षा के दौरान एक घंटे पंद्रह मिनट के पश्चात प्रश्न स्वतः सबमिट हो का प्रावधान रहेगा। इन पंद्रह मिनट में आपको किसी उत्तर का, किसी प्रश्न का उत्तर नहीं देना, नहीं देने, उत्तर देने नहीं दिया जाएगा, ठीक है। जो पंद्रह मिनट आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है उसमें किसी प्रकार का उत्तर नहीं दिया जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से जो तेरहवां आपका दिशा निर्देश दिए गए हैं उसमें क्या कहा गया है आपका, ऑनलाइन परीक्षा हेतु सभी छात्र छात्राओं को रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसके लिए आपको यूजर जो यूराइज पोर्टल है उस पर उपलब्ध ईमेल आईडी या फिर मोबाइल नंबर पर एक यूआरएल यूजर आईडी पासवर्ड दिया जाएगा, जिस पर उस छात्र छात्रा को निम्न विवरण देना होगा। पहला क्या है इसमें, सॉफ्टवेयर द्वारा प्रत्येक छात्र छात्रा को चार से पाँच बार फोटोग्राफ क्लिक करके जिसका परिषद के अभिलेखों द्वारा मिलान कराया जाएगा, उसके फोटोग्राफ को संस्था से भी वेरीफाई कर सकता है। नेक्स्ट आपका होगा छात्र छात्रा को अपनी आईडी भी सबमिट करनी होगी, साथ ही उसका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी उसे सत्यापित करना होगा। नेक्स्ट क्या कहा गया है, छात्र छात्रा को एडमिट कार्ड दिखाई देगा, जिसमें यदि कोई त्रुटि होती है तो वह वहीं पर रख दिए गए स्थान पर अवगत करा सकेगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। नेक्स्ट क्या है आपका दिशा निर्देश, इसी प्रक्रिया के दौरान छात्र छात्रा मॉक टेस्ट भी दे सकेगा। नेक्स्ट आपका है, समस्त छात्र छात्रा को अपनी मोबाइल अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी क्रियाशील अवस्था में अपडेट कर रखना होगा ताकि ऑनलाइन परीक्षा से संबंधित सूचना समय छात्र छात्रा को पहुंच सके। तो बहुत बहुत महत्वपूर्ण ऑफिशियल नोटिस आया है। जो भी आपका ईमेल आईडी है या फिर जो आपका मोबाइल नंबर दिया गया है उसको आप एक्टिव रखिए, चाहे जब आपका ये उस पर ईमेल आ सकता है, ठीक है, आपका जो यूजर आईडी और पासवर्ड उस पर दिया जा सकता है, जिसके द्वारा आप लॉगिन करके अपना जो मॉक टेस्ट होने वाला है उसको भी दे सकते हैं, ठीक है, दे सकेंगे। तो यहाँ पे देखते हैं जो चौदह नंबर दिशा निर्देश दिए गए हैं उसमें क्या कहा गया है। समस्त छात्र छात्राओं का पंजीकरण जिन्होंने परीक्षा आवेदन पत्र भरा है निम्न समय सारणी के अनुसार संपन्न कराया जाएगा। यहाँ पे देखेंगे तो जो सेमेस्टर सिस्टम वाले हैं अंतिम वर्ष के लिए, ठीक है, उनका बारह से पंद्रह तक चलेगा, बारह से पंद्रह तक। उसके बाद यहीं पे देखेंगे कि जो वार्षिक परीक्षा के हैं, जो फार्मेसी के हैं अंतिम वर्ष के, उनका जो सत्रह से एग्जाम होगा बीस तक, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि जो सेमेस्टर सिस्टम है द्वितीय वर्ष और चतुर्थ, ठीक है, जो फर्स्ट ईयर और जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, उनका जो एग्ज़ाम होगा इक्कीस से छब्बीस के बीच होगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे लिखा गया है, ध्यान रखें या ध्यान रहे कि केवल सॉफ्टवेयर पर पंजीकृत छात्र छात्रा ही परीक्षा में सम्मिलित हो पाएंगे, अतः उपरोक्त समय सारणी का कड़ाई से अनुपालन सुनिश्चित किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट आपका है पंद्रहवां नंबर, ऑनलाइन परीक्षा में सभी परीक्षार्थियों द्वारा प्रतिभाग करना अनिवार्य है। परीक्षा में प्रतिभाग न करने की स्थिति में परीक्षा परिणाम में विलंब, अंतिम वर्ष के छात्रों को डिप्लोमा प्राप्त करने में विलंब और गैर अंतिम वर्ष के छात्रों की आगामी सेमेस्टर का पाठन पाठन इत्यादि बाधित रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो अगला जो दिशा निर्देश दिए गए हैं उसमें क्या कहा गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। किसी भी प्रकार की तकनीकी समस्या है तो हेल्प डेस्क की स्थापना की जाएगी, जिस पर संपर्क कर सहायता प्राप्त की जा सकती है। हेल्प डेस्क का संपर्क सूत्र परीक्षा है तो प्रयुक्त सॉफ्टवेयर पर उपलब्ध करा दिया जाएगा। कृपया ध्यान रहें कि आप पर संपूर्ण परीक्षा के दौरान प्रोटेक्टर द्वारा निगरानी रखी जा रही होगी और आपकी कोई भी गतिविधि जो परीक्षा की सुचिता को बाधित करती है को उस प्रोटेक्टर के द्वारा परिषद को सूचित कर दिया जाएगा, जिससे आप पर प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ के यू एफ एफ एम के नियम के तहत कार्रवाई की जा सकती है। अगर आपको कोई परेशानी है तो आप प्रोटेक्टर से लिखित चैट द्वारा संपर्क कर सकते हैं। इसके बाद क्या है, अतः आपसे निवेदन निरो अनुरोध है, निवेदन है कि तदनुसार अवगत करते हुए अपने संस्थान में अध्ययनरत समस्त छात्र छात्राओं को अनिवार्य रूप से सूचित कराने का कष्ट करें। साथ ही यह सुनिश्चित हो कि आपकी संस्था में अध्ययनरत छात्र छात्राओं ने उपरोक्त प्रक्रिया समय पूर्ण कर ली है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ दिशा निर्देश यूपी पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स के लिए दिए गए हैं, ठीक है। bteup का लेटेस्ट अपडेट अभी अभी आया है, तो इसको, इसके बारे में आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो इसको मैंने Telegram Channel पर भेज दे रहा हूँ, ठीक है। जो नोटिस आया है उसको टेलीग्राम पर पे भेज दे रहा हूँ, वहाँ से पढ़ना चाहते हैं वहाँ पे भी पढ़ सकते हैं, और यहाँ पे भी समझना चाहते हैं इस वीडियो के लेक्चर के द्वारा आप समझ सकते हैं, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक एक चीज़ को बारीकी से समझिएगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं, कोई नया अपडेट आता है तो सबसे पहले आपको यहीं पर मिलेगा।